ओम शांति। आज 18 फरवरी 2022 है। आज के Slogan में ये बताया गया है कि बड़ी दिल की भावनाएं क्या होती है और जब उस बड़ी दिल की भावना से जब हम सेवा में तत्पर रहते हैं तो इसका क्या रिजल्ट होता है, इस बात को स्पष्ट किया है। आइए सुनते हैं आज का Slogan. सेवाओं में दिल बड़ी हो तो असंभव कार्य भी संभव हो जाएगा। बहुत सुंदर दुनिया में एक कहावत है, चादर हो जितना उतना ही पग को पसारिए। अर्थात जितनी क्षमता हो, जितना धन हो, उसी के अंतर्गत कार्य करो तो कार्य में सफलता प्राप्त होगी। परंतु ये जो कहावत है ये ईश्वरीय सेवा में, ईश्वरीय कार्य में सार्थक साबित नहीं हो पाता, क्योंकि ईश्वर का कार्य कल्याणकारी कार्य होता है। स्वयं भगवान कल्याणकारी है, तो उसके कार्य में जब हम बड़ी दिल रख करके हम करते हैं और अपने पग को जितना लंबा पसारना चाहे पसार देते हैं, तो स्वयं भगवान चादर को लंबा खींच करके अपने पग को भी ढक देता है। अर्थात हर असंभव कार्य संभव हो जाता है। तो बड़ी दिल रखना का भावार्थ क्या है? बड़ी दिल अर्थात जहाँ पर कोई स्वार्थ की भावना ना हो, जहाँ पर कोई हद की कामना व इच्छा ना हो, निस्वार्थ भाव, कल्याण की भावना से परिपूर्ण भावना ही बड़ी दिल कहा जाता है। क्योंकि स्वयं परमात्मा भी कल्याणकारी है, रहम दिल है, बड़े बाप है, तो बड़े बाप का भी दिल बड़ी है, तो हमारा भी दिल जो बड़े बाप के संतान हैं उनका भी दिल बड़ी होकर के रख करके जब हम सेवा में उतरते हैं तो हमारी भावनाएं भी बाप समान हो जाती है। कल्याण की भावना, रहम की भावना, सबको देने की भावना रखते हैं और सेवा करते हैं तो हर कार्य संभव होते हैं। क्योंकि इस भावना से बाबा की जो संकल्प है, बाबा की जो शुभ इच्छा है, सर्व आत्माओं को ये ज्ञान प्राप्त हो, सर्व आत्माएं आत्माएं जो है उसको परमात्मा का परिचय मिले, ये बाबा की शुभ इच्छा पूर्ण हो जाते हैं। और जब ये इच्छा पूर्ण हो तो कल्याणकारी भगवान, कल्याणकारी ड्रामा बंधायमान है हर कार्य को संपन्न कराने में, हर असंभव को संभव करने में, हर विघ्न को विनाश करने में। इसीलिए कहा, सेवाओं में बड़ी दिल रखो तो हर कार्य, असंभव कार्य भी संभव हो जाएगा। तो आइए हम अपने दिल को बड़ी बनाएं और सेवाओं में सदा तत्पर रहें। ओम शांति।